TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canada भर में कोरोना के बाद तेज़ी से जारी है। मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख सतासी हज़ार चार सौ पैंतालीस तक जा पहुँची। हलाकतें पच्चीस हज़ार छः सौ चवालीस हो गई। ओंटेरियो में वैक्सीन की दूसरी खुराक की फराहमी, हुक्काम की मुशावरत, लॉन्ग टर्म केयर होम्स में पाबंदियों में नरमी। हुक्काम का कहना है कि लोगों को जल्द वैक्सीन फराहम करने के लिए रास्ते तलाश कर रहे हैं। कनाडा में कोरोना करंतना से इनकार करने वालों को भारी जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। हुकूमत ने कवायद मजीद सख्त कर दिए। इनकार करने वालों को पाँच हज़ार डॉलर जुर्माने का सामना भी करना पड़ सकता है। ब्रिटिश कोलंबिया में कदीम कबाइल के बच्चों की बाकियात मिलने के बाद हुकूमत पर दबाव बढ़ने लगा। जगमीत सिंह ने हुकूमत से अहम मुतालबात कर दिए। कहते हैं हुकूमत को ज़बानी जमा खर्च के बजाय अहम इकदाम करना होंगे। नॉर्वे में जासूसी का इल्ज़ाम, अमरीकी सिफारती एहलकार को समन जारी कर दिए गए। अमरीका की जानिब से फ़िलहाल कोई रद्द-अमल सामने नहीं आया। अमरीका कोरोना वैक्सीन की आठ करोड़ से ज़ायद खुराकें दुनिया को अतिया करेगा। पच्चीस फ़ीसद वैक्सीन इत्तेहादी ममालिक को दी जाएगी। अमरीका एस्ट्राजेनेका की मजीद छः करोड़ से ज़ायद खुराकें दुनिया को अतिया करेगा। कोरोना वायरस से दुनिया में अमवात की तादाद सैंतीस लाख सत्रह हज़ार से बढ़ गई। मुतासर होने वालों की तादाद सत्रह करोड़ उनतीस लाख नब्बे हज़ार से तजावुज़ कर गई। पंद्रह करोड़ छप्पन लाख से ज़ायद अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
ओंटेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख तैंतीस हज़ार सात सौ इकसठ तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख सतासी हज़ार चार सौ पैंतालीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें पच्चीस हज़ार छः सौ चवालीस हो गईं, जबकि तेरह लाख चौंतीस हज़ार ग्यारह अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख तैंतीस हज़ार सात सौ इकसठ तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार आठ सौ एक है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख इकहत्तर हज़ार बयासी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार एक सौ चवालीस तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद दो लाख से तजावुज़ कर गई। सूबे में दो लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ चौबीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार दो सौ छत्तीस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख चवालीस हज़ार आठ सौ छियासठ तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार सात सौ नौ है।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में हुकाम कोरोना वायरस की दूसरी खुराक की फराहमी से मुतालिक वैक्सीनेशन में तौसी के लिए कोशां हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो की वज़ीर सेहत क्रिस्टियन एलियट का कहना है कि सूबाई हुकूमत तमाम ऑन्टेरियंस को बारह साल और इससे ज़ायद उम्र के लोगों को वैक्सीन की दूसरी खुराक के लिए रजिस्ट्रेशन की इजाज़त देने के इम्कानात का जायज़ा ले रही है। क्वींस पार्क में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर सेहत का कहना था कि अब पूरी तरह से उम्र की हद को ख़त्म करने के बारे में बातचीत हो रही है ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि जो भी अपनी दूसरी वैक्सीन लेना चाहता है उसे जल्द से जल्द मिल सके। उन्होंने कहा कि हम तमाम रास्ते तलाश कर रहे हैं ताकि जितनी जल्दी हो सके लोगों के लिए ज़िंदगी को मामूल पर ला सकें। दूसरी खुराक के लिए उम्र की हद को ख़त्म करने के बारे में एलियट के तबसरे एक हफ्ते बाद सामने आए, जब सूबाई सेहत के अहदेदारों ने वैक्सीनेशन के लिए एक ताज़ा तरीन टाइमलाइन जारी की। इस मंसूबे के तहत सत्रह और इससे ज़ायद उम्र के रिहायशी चौदह जून के हफ्ते के दौरान दूसरी खुराक के अहल हो जाएंगे, लेकिन इसके बाद वैक्सीनेशन का सिलसिला फर्स्ट इन और फर्स्ट आउट तरीक़ाकार में तब्दील हो जाएगा। अलावा अज़ीं कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में हुक्काम कोरोना वायरस की दूसरी खुराक की फराहमी से मुतालिक वैक्सीनेशन में तौसी के लिए कोशां हैं। हुक्काम की जानिब से कहा गया है कि जिन लोगों ने आस्ट्राजेनेका की पहले खुराक ले ली है वो अपनी मर्जी से दस्तयाब किसी और कंपनी की वैक्सीन की दूसरी खुराक ले सकेंगे। ऑन्टेरियो की हुकूमत ने दो हंगामी अहकामात में तब्दीली के बारे में ट्वीट किया है, जो कोरोना की तीसरी लहर के दौरान वबा पर काबू पाने और मरीजों की देखभाल के लिए नाफिज किए गए थे। इन अहकामात में तब्दीली के ज़रिए बयक वक्त अस्पतालों को मज़ीद सर्जरीज और तरीक़ाकार अंजाम देने की इजाज़त दी गई है। बुध के रोज़ अस्पतालों को भेजी गई एक याददाश्त में नायब वज़ीर सेहत हेलन एंगॉस ने कहा कि अट्ठाईस अप्रैल के इस हंगामी ऑर्डर में तरमीम की गई है, जिसमें अस्पतालों को दायमी तौर पर मरीजों को उनकी रजामंदी के बगैर तवील मुद्दती केयर होम्स और रिटायरमेंट होम्स में मुंतकिल करने की इजाज़त दी गई है।
कनाडा में कोरोना टेस्ट और होटल में करंटीना से इनकार करने वालों को भारी जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना टेस्ट और होटल में करंटीना से इनकार करने वालों को भारी जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। कनाडा की हुकूमत ने ऐलान किया है कि जुम्मे से बैनुल अक़वामी फ़िज़ाई मुसाफिर जो अपने मतलूबा कोविड नाइन्टीन टेस्ट करवाने से इनकार करते हैं या जो करंटीना होटल में चेक करने से इनकार करते हैं, उन्हें इस जुर्म में पाँच हज़ार डॉलर जुर्माना आयद किया जा सकता है, जो मौजूदा जुर्माने तीन हज़ार से दो हज़ार डॉलर ज़्यादा है। मज़ीद ये कि मुसाफिरों को कनाडा दाखिले के लिए मनफी कोविड नाइन्टीन टेस्ट का सबूत भी फराहम करना होगा। याद रहे कि फरवरी से हुकूमत ने कनाडा आने वाले मुसाफिरों को आमद पर कोविड नाइन्टीन टेस्ट लाजिम करार दे दिया है, जिसमें अपने टेस्ट के नताइज तक हुकूमत से मंजूर शुदा होटल में क़याम भी शामिल है। इस ज़मन में मुसाफिरों को अपने क़याम के लिए बिल की अदायगी भी खुद ही करना होगी, जो दो हज़ार डॉलर तक हो सकती है। जुर्माना गुज़िश्ता हफ्ते जारी होने वाली हुकूमती मशावरती पैनल की रिपोर्ट के बाद किया गया है, जिसमें कहा गया है कि ओटावा को होटल की करंटीना की ज़रूरत ख़त्म करनी चाहिए और इसके बजाय लोगों को अपने करंटीना का इंतज़ाम करने देना चाहिए।
कनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में कदीम कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले 215 बच्चों की बाकियात मिलने के बाद हुकूमत से अहम मुतालबात किए जा रहे हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में कदीम कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले 215 बच्चों की बाकियात मिलने के बाद हुकूमत पर दबाव बढ़ रहा है, जबकि अहम मुतालबात भी किए जा रहे हैं। एनडीपी के रहनुमा जगमीत सिंह वफाकी हुकूमत पर एक बार फिर जोर दे रहे हैं कि वो मकामी लोगों के साथ मफाहमत की जानिब ठोस इकदाम करें। उन्होंने ओटावा से मुतालबा किया है कि वो वफाकी अदालत की अपीलों को छोड़ दें, जिसके बारे में उनका कहना है कि वो फर्स्ट नेशंस के बच्चों के लिए इंसाफ के लिए जंगजू नुक्ता नज़र की नुमाइंदगी करते हैं। सिंह ने कहा कि अलामती इशारे काफ़ी नहीं हैं और ये लम्हा कार्रवाई का मुतालबा करता है। उन्होंने वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो पर अदालतों में लड़ते हुए मकामी बरादरियों के साथ हमदर्दी करने में मुनाफ़िक़त का इल्ज़ाम लगाया। सिंह ने कहा है कि लोग खौफजदा हैं, झंडों को सरंगू करना काफ़ी नहीं। वफाकी हुकूमत के लिए ये काफ़ी नहीं कि वो सिर्फ ताज़ियत के अल्फाज का इजहार करे, ख़ास तौर पर जब वो अभी तक अदालत में इंडिजेंस बच्चों से लड़ रहे हों।
नॉर्वे ने ओस्लो में तैनात अमरीकी सिफारती अहलकार को जासूसी के शुबे पर समन जारी कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
नॉर्वे ने ओस्लो में तैनात अमरीकी सिफारती अहलकार को जासूसी के शुबे पर समन जारी कर दिया। नॉर्वे की खबर एजेंसी के मुताबिक वज़ीर आज़म अर्ना सोलबर्ग ने कहा है कि मीडिया में खबरें आने के बाद ओस्लो में तैनात अमरीकी सिफारती अहलकार को समन जारी कर दिया गया है। सिफारतकार पर जासूसी का इल्ज़ाम है। सिफारती अहलकार पर लगने वाले इल्ज़ामात की तफसील ये बताई गई है कि उसने 2012 से 2014 तक नॉर्वे समेत यूरोपीय ममालिक के सियासी रहनुमाओं की जासूसी की। अमरीका की जानिब से फ़िलहाल कोई रद्द अमल सामने नहीं आया।
अमरीका ने दुनिया भर में कोरोना वैक्सीन की आठ करोड़ खुराकें तकसीम करने का ऐलान कर दिया। इस हवाले से अमरीकी सदर का कहना है कि कोरोना वैक्सीन की तकसीम का हदफ जून में मुकम्मल कर लिया जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीका ने दुनिया भर में कोरोना वैक्सीन की आठ करोड़ खुराकें तकसीम करने का ऐलान कर दिया। इस हवाले से अमरीकी सदर का कहना है कि कोरोना वैक्सीन की तकसीम का हदफ जून में मुकम्मल कर लिया जाएगा। जो बाइडन ने अपने एक बयान में कहा है कि अमरीका में इस्तेमाल न होने वाली पिछहत्तर फीसद वैक्सीन दुनिया भर में अतिया की जाएंगी। इस्तेमाल न होने वाली पच्चीस फीसद वैक्सीन इत्तेहादी ममालिक को दी जाएंगी। अमरीकी सदर ने कहा है कि वैक्सीन अक़वाम मुत्तहिदा के प्रोग्राम कोवैक्स के तहत तकसीम करेंगे। छः मिलियन खुराकें साउथ और सेंट्रल अमरीका में तकसीम होंगी।
सात मिलियन एशिया, पाँच मिलियन खुराकें अफ्रीका में तकसीम होंगी। उन्होंने कहा कि कोवैक्स प्रोग्राम के तहत अब तक सात करोड़ से ज़ायद खुराकें तकसीम हो चुकी हैं। मैक्सिको, कनाडा को वैक्सीन की चार करोड़ से ज़ायद खुराकें भिजवा चुके हैं। अमरीकी सदर ने कहा कि जनूबी कोरिया की अफवाज के लिए जॉनसन एंड जॉनसन की दस लाख खुराकें रवाना कर दी। अमरीका आस्ट्राजेनेका की मजीद छः करोड़ से ज़ायद खुराकें दुनिया को अतिया करेगा।
भारत में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद दो करोड़ पिचासी लाख बहत्तर हज़ार से ज़ायद है और तीन लाख चालीस हज़ार सात सौ उन्नीस अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
आलमी वबा कोरोना वायरस के सबब दुनिया में मुतासर होने वालों की मजमूई तादाद सत्रह करोड़ उनतीस लाख नब्बे हज़ार से तजावुज़ कर गई, जबकि सैंतीस लाख सत्रह हज़ार दो सौ सैंतीस अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद पंद्रह करोड़ छप्पन लाख से ज़ायद और फ़आल केसेस की तादाद एक करोड़ पैंतीस लाख उनासी हज़ार से ज़ायद है। अमरीका में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद छः लाख ग्यारह हज़ार छः सौ ग्यारह तक पहुँच गई है, जबकि तीन करोड़ इकतालीस लाख चौहत्तर हज़ार से ज़ायद मुतासर हैं। भारत में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद दो करोड़ पिचासी लाख बहत्तर हज़ार से ज़ायद है और तीन लाख चालीस हज़ार सात सौ उन्नीस अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। ब्राज़ील में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद एक करोड़ अड़सठ लाख से ज़ायद हो गई है और चार लाख उनहत्तर हज़ार से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। फ्रांस में छप्पन लाख चौरानवे हज़ार चौहत्तर अफराद मुतासर और एक लाख नौ हज़ार आठ सौ सत्तावन अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। तुर्की में बावन लाख सत्तर हज़ार अफराद कोरोना से मुतासर और सैंतालीस हज़ार आठ सौ बयासी हलाक हो चुके हैं। सऊदी अरब में कोरोना मरीजों की तादाद चार लाख चौवन हज़ार दो सौ सत्रह हो गई है, जबकि अमवात की तादाद सात हज़ार चार सौ आठ हो गई है। रूस में पचास लाख निन्यानवे हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं और अमवात की मजमूई तादाद एक लाख बाईस हज़ार छः सौ साठ है। बरतानिया में चवालीस लाख निन्यानवे हज़ार से ज़ायद अफराद कोरोना से मुतासर और एक लाख सत्ताईस हज़ार आठ सौ बारह अमवात हो चुकी हैं।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV. TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.